अमीर, पूरी ज़ाडियां जाल से भरपूर हैं दस लशकर भी उनसे लड़ने के लिए भेजेंगे तो बेकार होगा जब तक ये लोग ज़ाडियों में हैं, हम उनका मुकाबला नहीं कर पाएंगे शबस कहा है? शबस भी मेरे अकसर आद्मियों की तरह नादी बुटे के जाल में फस गया है अल्बत्त मैंने उसे खत्रे का बताया था जाहरां बसरा हकूमत की मस्ती ने उसे बहरा बना दिया था पिनाया बाजी मत करो अबने हुर्म, शबस कहा है? मैंने अभी हैस किया नादी और उसके साथियों का शिकार बन गया मर गया? अफसोस के साथ हाँ पताये जनाब अकलेकुल मुक्तार का निया मौजजा जाडिया थी जिससे तुम सब खाफिल थे तुम लोग कैसे नहीं समझे के छाडिया जाल से बरपूर थी क्योंकि मेरा मान मैं ये था क्या मौतार छोपकर हमला नहीं करता? लगता है इस खबीज का जाब कोबा खुबी नहीं पैचाना है हमने आज के लिए इतना ही काफी है जंग रोखने का रकारा बजाओ जी हम ये आज साहब आज हमने दुश्मन को जो जो जोड़ार तमाचा लगारा है उसके बाइसों ने हुश समानी के लिए कम से कम एक दिन का वक तरकार है इस पहाने कुछ ऐसा करो कि लशकर वाले कल की तकलीफ को बुला दे और हाँ फारी को जाने के बाद मेरे खीमे में हो मुझे एक इंतहाई राजदारी की बात करनी है तुम से जी हमेर भाईयो आप लोग पिछले दिनों के गमगी वाकिया को भूल जाएए अगर्चे मैं यह जानता हूँ कि हमारे राणी भाईयों का बेदर्दी से मारा जाना हमारे दिलों पे गेरा जखम है इत्मिनान रखिए कि इसका मरहम कल मेदान जग में जरूर पा लेंगे अमीर मुक्तार के होते हुए लशकर खुदा के हुनर को देखते हुए कल आप सब लोग कई मौजज़ात देखेंगे जिनके बावर करना खुदा के दुश्मनों के लिए मुश्किल है और उन मौज़ात को देखकर उनके फटी की फटी रहे जाएंगी तो फिर जाएए डट के खाईए सुकून से सोईए तमाम परशानियों को भूल कर और तलखेयों को सुपर दिखा कर दीजिए साहे इस लश्कर पर खुदा की खास इनायात है इनके लिए शिकस्त एक गेर मानुस शे है कल की कुर्बानिया रमिय जमरात थी के लच करे खुदा शैतान से खाफिल ना हो जाए मौजजा यानी मैं मेरी उमर का एक बूरा लखड़ी पकड़कर चलता है साहरे का मतलाशी होता है उसके हाथ कामते हैं उसकी कमर खम होनी चाहिए मैं तुम लोगों के दादा की जगा पर हूँ अगर खुदा की इनायत ना होती तो बिन अमरो नादी किस तरह से घोले पर बैट कर तलवार चला सकता था और जुबैरी नोजवानों की एक फोच को मार भगा सकता था और जुबैरी नोजवानों के लुबैरी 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 नोजवानों कर दो भीकष्ट है तुम्हारा कितना नुखसान हुआ है ज़ाडियों के परिंदे? अब तक कुछ नहीं बता अरब शहसावार मेरे आधिया फ्राद ज़ाडियों में गए थे मगर एका दुका ही जिन्दा लोटे है मुझे तु ये हैरत है कि शबस कैसे फस गया? मैंने बताया तो है कि नाधी बुटे के हमले से शबस से ऐसी गफलत अलापरवाही बाई थी तुमसे क्या चुपाना? मुझे भी काफी हैरत हुई जब मैंने दिखा कि वो लापरवाही के साथ नाधी के करीब चला गया यहां तक कि कुछ देर दोनों में गफ्तगू भी हुई किस बारे में? पता नहीं मैं उन से दूर था और उनकी आवास सुनाई नहीं दे रही थी अचानक शबस सकराया और घुडे से जमीर पर गिर पड़ा और तुमने कुछ भी नहीं किया? मुझे क्या करना शाहिए था दो पेर मेरे पास थे दो पेर मज़ीद उधार लियो और भाग निकला मेरा दिमाग खराब नहीं हुआ था कि शबस का बदला लेने के लिए अपनी जान को खत्रे में डाल देता हाँ और वो भी उस वक्त जब के तुमारी कूफे की निजामत का हुक्म अभी सूखा भी नहीं है मुहलब? हाँ तुम मिने हुर की बातों पर यकिन कर सकते हो? कौन सी वाली? यही जुटी बाते जो उतने शबस की मौत की मुतालिकी है मैंने ये मान लिया के शबस मर गया मगर आज नहीं और नहीं नहादी बुड़े के हाथों से शबस तो उसी वाक्त मर गया था जब उसने अपनी तल्वार की खीमत का मतालबा किया था हम लोगों को आज ही रात पीचे हटना होगा मगर ऐसे कि हमारी फौजों को भी सुब होने तक हमारी इस तद्बीर के भिनक न पड़े आज रात अंदेरा होते ही हमारी आदी फौज के साथ कूफे की जानब चल पड़ो अपने गोड़ों की सुमों पर कपरे भंदो और बगर कोई आवास किये निकल जाओ और सुब का उजाला होते ही दोड़ते हुए आगे पड़ना ताके हरुरा के लागे से निकल जाओ अगर किसी ने इस बारे में पूजगच की तो उसे ये कहते ना के दुश्मन पर शबखुन माने के लिए निकल रहे हो हरुरा से दूर होने के बाद तुम अपने सिपाहियों को वजाहत करके तद्बीर से आगाह कर सकते हो कूवे पर पहुँचते ही अपने खुसी फौज को शेहर के असले तर्वासे पर मकर्रर करतो और महल के अंबारों को खाने पीने के सामान से बरतो और अगर उन्होंने हरुरा से पहार जाने के रास्टे में जासुस चुपा रहने हो तो शबस के बारे जाने के बाइस महलब और मुसब की उर्दू का हमें काफी हल चल मच गई होगी मुझे नहीं लगता कि वो लोग हमारे पीछा हटने का सोच पिसकते होंगे और खास दोर पर आज जब कि हम मैदान के फाते रहें मगर फिर भी मैंने कुछ कारणे मौयन किये हुए ताकि तुम लोगों के पहुचने से पहले शब खुन मारने के रादे से तुम्हारा रास्ता खोल देंगे काश में रुख जाता और आप चले जाते खुलोस और मुझे से पुशिदा नहीं है साइब मगर आज दुश्मन नाम मुखतार से जादा डरता है पंजस्पत उसकी फोच से तुम मैं रुक कर दुश्मन को मसरूफ रखूंगा ताकि तुम भाहिफासत कूफा पहुच सको माफी चाहता हूँ अमीर यकीना आपने अपने हर तद्बीर में हर जावी के बारे में सोचा होगा मगर मैं एक बात कहना चाहता हूँ अगर ना कहूँ तो दम गुट जाएगा कूफियों की बेवफाई से मताद रहीएगा मैंने कभी भी कूफियों से वफादारी की उमीद नहीं रखी है मेरे लिए वफाई अजाम कूफियों की बेवफाई के दिनों का जाखिरा थी अगर जे मरहुम बिन शुमयद की घफलत एक आश्टाहा बन गई और क्याम के कठेंदेनों के जखीरे को डस गई मगर अभी भी कुछ ऐसी गेरमलई ताकते मौजूद हैं जो बवक्त दरूरत सामने आकर क्याम की हिफाज़त कर सकती हैं जाओ साहिब पुर्सकून होकर जाओ अपने और तमाम सरकार योदेदारान के अहलों आयाल को कसर कूफा में मुन्पकिल कर दो उम्रा और उम्र साहबित को फरामोश मत कर देना उम्रा आ जाएगी मगर उम्र साहबित शायद कुछ जिद दहस करें उसकी पत्तमीजियों को हंसुनी करके उसे काहिल कर लेना बहुमीद अदीदार तरकूफा इस बेदीन कजब ने ये साबित कर दिया है कि ये अजम के साथ और अजम के बगएर दोनों तरह से गालिब आने वाला है शबस ना मारा जाता उसे वालूम था कि मुख्तार के पास कौन कौन से सारे मौजूद है मुझे शबस के मारे जाने पर शक है भाई किस बात पे शक है तुमें मुझे पता नहीं मेरा अंदाजा है शबस एक मौताद और चलाग इंसन था वो असानी से जाल में फस नहीं सकता वो जंके राज रूबूस से वाकिफ था उसके खौप और खतर से आगा था अच्छी बुरे की तमीज रखता था ये बात मानने के काबिल नहीं कि वो अतनी असानी से मर जाए क्या जाफर का ख्याल ठीक है मौलब हम ख्यालात का दामन क्यों था में जबके हर चीज हमारी मर्जी के मताबिक है अगर हर चीज हमारी मर्जी के मताबिक होती तो आज मुगतार की कमर खम हो जाती मुझे यकीन है कि शबस को वो बाते पता थी जो हमें मालूम नहीं मसलम कौन सी बातें यही मुगतार की मजीद फौज और मखफी ताकते और हैरत अंगेस फनून और लशकरे शबस न खामखा एक फजूल की बात कर दी थी और फिर एक चड़िया के बजाए एक मोटा ताजा परिंदा शिकार कर गया उसने अपने आपको महगा बिजने की बात की थी जो उसने किया बसरा की हुकूमत कोई छोड़ी खीमत न थी यही बात एक पहली नहीं लगती जनाब महलब शबस इतने शोर शराबे और शर्तो शरूत के बावजूद बसरा की हुकूमत तो हसल कर गया लेकिन या आर्ज उसके दिल में रह गई क्या यजीब नहीं शबस हद से ज्यादा दुनिया से हेरा सकता था तुम यूँ क्यों नहीं सोचते कि उस तक्त को पाने की मस्ती नोसे गिरा डाला हो ये मान लीजीए कि शबस बसरा की हुकूमत के खबाले के साथ हुकूमत बनी जुबैल के लिए वबाल बन जाता खदा का शुकर कीजिए कि उसका शर्दफा हुआ मुहलब आज जब खुद मुख्तार आया तो हम पहले मकाबले में मखलूब हो गए तुम इस बात से फिकरदमर नहीं हो क्या नए क्यों मैं पहले भी अर्स कर चुका हूँ मुख्तार आजमों को खोने के बाद जो उसके लशकर की अक्सरियत में थे अब हमारा मकाबला नहीं कर सकता वो हरूरा से मजार की तर्फ चल पड़ा ताके हमें रुकाउटों की सहमत में डाल सके और वाकई उसने काफी नुखसान किया है हमारा उसकी आज की ये काम्याबी इसी जगा की तबदीली का नतीजा है अगर मैं गलती पर नहीं तो मुख्तार अपने इस चुहे बिली के खेल के जरीए आइस्ता आइस्ता पीछे हटना चाहता है वो जंग को कूफे के अंदर खेच करने जाना चाहता है मुख्तार और पीछे हटना दाउन किल है वो अपने आपको करारे गेरे फरार समझता है ये पेशगोईया दो टके की भी नहीं है अगर मुख्तार पीछे हटना चाहता और कूफे को ही मैदाने जंग बनाना चाहता तो हरकिस कूफे से ना निकलता वो बात करो जो अकल में आए समझ में आए मैं सिर्फ अपनी राए का इजहार कर सकता हूँ अमीर को रत करने का इख्तियार है चाहें तो मेरी राए को कुबूल ना करें मुखलब अगर मुख्तार कल भी आज की तरह कारना में दिखाता रहा और हमें और हमारे लशकरवालों को डराता रहा तो मुझे मجबूरान वो करना पड़ेगा जो मुझे पसंद नहीं मैं आपके इस्रार पर आपके साथ कھड़ा हूँ अमीर नहीं आपकी धंकी से डरता हूँ और नहीं अफसरता हूँ अगर आप चाहते हैं कि मैं आज के बाद खामोश रहूं और बकौल आपके नमा कुल रहे न दूँ तो ठीक है मैं खामोश हूँ मुहलब तुम हमारे लशकर की अकले कुल हो कुछ ऐसा करो के मुखतार कल मैदान हार जाए बहुत हो कल मैं खुद मैदान में जाओंगा अमीद है शर्मिंदा नहूंगा मैं नसीहत करता हूँ कि मुझे एक खेर खाब बाब जानिये बनिजबत एक अच्छे मुशीर के शब खेर ताक्जब है कि अमीर मुखतार ने शबखोन की रजबंदी दे दी हमारे रानी भायों के मजलुमाना कतले आम के बदले में ये शब मुख कुछ भी नहीं आज कौन सी चाल सोच रखी है तुमने जुबहरियों के पास एक अकले कुल है जिसका नाम है मौलब चोके एक सुराग से दो बार डसा नहीं जा सकता यकीनन आज साइब की हुनर नुमाई का दिन है जिसने अपने हमले को कल रात से शुरू कर दिया है मुझे नहीं मालूम इसमाईल जाओ अगर मैं गलती पर नहीं तो आज तुमें बादे दिखानी होगी जाओ ये क्या कर रहे हो मुझे बेवकूफ वना के बार कर जादू करने का रात है हाज में जो का मुझे ने किया है तो मुझे खौफ ने तुम्हें भी वहमी बना दिया है जब तक ये चाड़ियां और ये जंगल होगा मुझे पर गल्बा पाना मश्किल है चाड़ियों में आग लगा रहा हूँ ताकि इसकी दिल सोच पकार और सुनने वाले को पागल कर दे ये लिजे जनाब मुखलब तुम मकार हो तो मुख्तार मकारों का शेहंचा है जाहरे नातिस बाजी में उससे काफिन मज़ा आ रहा है क्या जादू दिखाया है आपने अगर खाफ ना होता तो मैं मुख्तार को मुशा करीम लग कह देता और इसाग को उसकी एजाजी असा कहता मुझे खुशी है कि मेरा अरीफ एक अच्छा मुझे समा है हमारे हकूमत की सरुनोष्ट आज की जंग रकम करेगी इस जंग को एक आतिशबादी से मत हार जाना जनाब मुखलब जाओ शेहजादे जाओ जो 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 देखा है अपने भाई को बता दू आज की महारत मुखलब हर उस शख्स के लिए देखने वाली है जिसके दिल में जर्रा बराबर भी जुबत हो मख्तार मैं जानता हूँ तुम इस वक्त को फिक्राबे हो काश तुम मजार में रुख जाते और मुखलब की उनर नमाई का मनजर देखते अमीर फौजी ठगे हैं बेटर ये होगा कि कुछ देर आराम कर ले नहीं अजर्रा मुझे डर है के हरूरा की खबर हमसे पहले कूफा पहुँचाए और सारा काम भी कर जाए तुम तो कूफियों को जानते हूं राए का पहाड बना देते हैं इन्हें सिर्फ ये पता चल जाए के मुझार पीछ हर्या है अफ़ा पहल जाएगी कि क्याम के फात्यखवानी की मज़िश बर पहुरेगी कि कहांसे जाएया के पताम इन्हेंड़ा कि क्ट्रिक जाए़ा पहलेっ जाता है बिखए बिख्ञे हैं वर गुक्तो कासा है लिख जादा के सबस्केस और समसे मोथे हैं पहत वार ऑ्छर regain हों कि अारेगर कि में जएग zajए हैं मैं अर्थामं कि किि आ कि अई और पोलन झाल, हुआ हुआ। झाल झाल कि मिलेए भाफ आए पाफ प्याओ कि अवयर हला कि अवा जा एगार भॉारा कि अवयर हम एक जा कर दो! एए हमारे बुड़े शेर! ये साबित कर दो कि सुबैरियों का बुड़ा मेडिया हमारे सुफैद रिशवाले मुजाहिद को मगलूब नहीं कर सकता! जाओ बिन चादा! वैं जो चादा था वो मैंने पा लिया! जाओ! मुख्तार तुम लोगों का मुंतजर है! हम साथ जाएंगे भाई! तुम अपना वक्त जाया कर रहे हो! बिन चादा! वही हुआ जिसका खत्षा मुख्लब को था! मैं ये नहीं मान सकता कि मुख्तार कुफ़े के जाने जा चुका है! तो मानो या ना मानो आप चुड़ी आप पिंजरे से उड़ चुकी है! क्या करें मुख्लब? आप मुझसे मुखातिब हैं क्या? अगर मुझे आपकी कारनुमाई का अंदाजा होता तो कभी आपकी आलमाना राय को रद ना करता? तो मुख्तार को उसकी मां से भी ज्यादा पैचानते थे! लगता है जनाब मुख्लब की दुम राज़दारी से जुड़ी हुई है! कभी का बार इतनी पूरिसरार होती है कि इनसान को डुरा कर शक में डाल देती है! जाहरन आपकी दुम को शक से जोड़ा गया है शहज़ादे! शक अच्छी चीज़ है! मगर बशर्ते के वो बिमारी न बन जाए! मैं जाफर की और अपनी जानिब से मौफी मांगता हूँ! आज के बाद तुम हमारी जगा एकमात सादर करोगे! अब बताईए कि हम क्या करें! आज ही रात अबन हुर और उसकी फौश को कूफे की जानिब भेज़ दो! हमें मुखतार को इसकी मौलत नहीं देनी चाहिए! के कूफियों को अपनी जानिब खेर सके! आज ही रात ये काम कर दो जाफर! फॉरण! जी अमीर! तरदीद मत करो जाफर जाओ! मैं जा रहा हूँ भाई! लेकिन मुझे यकीन है! तुम अभी तक शबस की मौत पर शक्र कर रहे हो! तुम्हें लगता है अबने हुर ने उसे मारा है ना? मुझे लगता है जनाब मुहलब! यकीन है! अबने हुर मुझार का चेला है! फिलहाल इस बारे में खोश लगाना तुम्हारे लिए ठीक नहीं है! मुक्तार ने क्या किया है? पेश खद्मी! पेश खद्मी किस सरफ? कूफे की जाने बदबख्ती से हमने शिकष्ट का सामना किया! ये कैसे हो सकता है? खेयानत की वज़े से बीबी! खेयानत! मुहलब ने एक चाल चली! अरब ने आजम पर शक किया! लशकर तूट गया! तु पिर कियान और बिन कामिल कहा दे आखे? लशकर का अमीर बिन शुमेत था बानू! उसकी जीद थी के अजम अफराद भोडों से उता रहे! अजम उतरे और दो हिससे बन गये लशकर ने! कियान और बिन कामिल दोनों ही मारे गए! हाई! मुक्तार कितना तन्हा हो गया है। जनाब अमीर का इरादा है के शहर कूफा को मैदान जंग बनाएं। क्यों नहीं? मुक्तार मुश्किल दरिंग मैदानों का मुदबिर है! हो बहुत हो भी जानता है के खौफ-खदर के दिनों में क्या करना चाहिए। खुड़ा आपकी जबान मुबारक करे बानों, जनाब एक साइब कभी यही मानना है। उनका हुक्म है के वक्त जाया किये बगए, गुफे की जाने में निकल जाने चाहिए। बश्पी करो साबित, तुम्हारे बाप ने इस तल्वार से कौन जा भला देखा है जो तुम देखोगे। जाओ इस तल्वार से खेलने की बज़ए किताब ही पढ़ो ताकि अपने बाप की तरह किसी जाल में न भजज जाओ। इंसान की तबिया जंग की तालिव होती है माँ, जंग तो रोज अबल से रही है और रहेगी, जो शक्स तल्वार को पीट दिखाता है, वो उस शक्स से पहले खाग में गड़ जाता है जिसके आप तल्वार होती है। ये मिर्च मसाले वाले जुम्ले में मुखतार की मेरास है। मैं खोश दी कि मेरा बेटा एक नजूमी बन साएगा और अपनी माँ के तारीकों को रोशन करेगा। बेटा सादित, जल से जल अपनी वालदा को बलाओ, मैं उनके लिए पेगाम लाए है। मेरी माँ से क्या काम है तुम्हें, इस घर का मर्द में हूँ, तुम अपना पेगाम मुझे लिरो जली करो। सादित, मुझे हुकम है के तुम्हारी वालदा को पेगाम पहुंचाओ, जाओ उन्हें जल्दी से बलाओ, बाहदूर। क्या हुआ है। माफित चाहता हूँ, खबरे तो बहुत है बाहनों, लशकर कूफे की चाने पीछे अट रहा है। आमीर मुझे का इरादा है, के जंग को कूफा शेहर के अंदर ले आए। उन्होंने हुकम दिया है, के आप भी जल्द जल्द कैसर कूफा को चली जाए। या साहिब सब्र। मेरा दिल कही रहा था के आले सुबहर के साथ जंग करने में बिलाकर मुखतार का खाना खराब होई जाएगा। कि अन्होंने ढ़ाईए। उन्होंने बिलिल जाएगाड़ के वुपतार के अंहों 할े खाना खराब ठाले रश्याव वर भुपतार अंदर। क्ष़ताइब से कुआ़ में बिलिलestra थेख 있으ावआं कर दो, प्रॉटי, हुआ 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 है कर दो ही में निया हुआ है झाल झाल अरे वा, बानो उम्रा, आपकी जियारत से बहुत मस्रूर हूँ आप कौन है? आपको हग है मुझे ना पहचाने, कुछ अर्सा पहले एक छोटा सा सिपाही था आपके शोहर की रकाब में, कड़्दीर का क्या कहना? अश्टर के बेटे के लाल्ची पन ने मेरे और मुझे दरमयान जमीन और अस्मान का फासला पैदा कर दिया और अभी इबने जुबेर के लश्कर में हूँ, और फिर कूफे को फटा करने के बाद, कूफे के हजारो कबीरे वाले शहर का नाजिम बनूँगा अब पहचाना आपने? अच्छा, काश तुम्हारा किरदार भी तुम्हारे नाम की तरह होता? इस बच्ची को देखो, किस कदर डर रही है ये, ये जो तुम कर रही हो, क्या ये मर्दांगी है? हर्गिस नहीं, बहुत बड़ी बेखेरती है ये, हमारी जन्ट तो मुखतार से है, उसके घरवालों से नहीं बहतर यही होगा, कि आप ये जान लें कि जब आपके अदल और इनसाफ के पैकर, मिया साहिब का हाथ मुझ तक ना पहुँच सका, तो मिरी बीवी को कैद कर लिया उसने, अगर मुझे अजास्त होती, तो मैं कूफे तक आपकी मुशायत करता, मगर क्या करूँ, मैं हमें जिनाब मुशब के बाल जाना होगा, अक्मी कसला उनका होगा बाबा का हुकुम है अमा, हमें महल जाना ही होगा अभी मेरा अपनी जिन्दगी से दिन नी बढ़ा के महल में जाके जिन्दा दफन हो जाओं गलत बात मद करो ओमा, ये कोई अच्छी बात नहीं है, याद शिमर और उसके लश्कर वालों के हमले पर भी आपने बाबा को उन्दंग किया था उन्हों ने भी तो महल का महास्रा किया था, उन्दंग क्या हुआ बाबा ने सियासत से काम लिया और उनका कला कमा कर दिया मुसभ का मामला शुर्म रोर्स के साथियों से पिल्कल मुक्तालिफ है ना तो मुक्तार पहले वाला मुक्तार रहा है और ना ही इसके साथी कोई धंकी अफराद है उसके तमाम तर अच्छे सरदार मारे गए है क्यान एराने, बिन कामिल अरबे, बिन अनस, बिन शुमेत सब मर गए है आश्टर का बेटा भी मुसल में बाश्याहत की हवस ले बैठा है और मुक्तार से कट गया है मुक्तार तनहा है अगर उसके पास खुदरत होती तो वो हरूरा में मुसल के सामने खड़ा रहता और जंग को कुफे की गलियों तक खेंच कर ना लाता पीछे हटना भी एक जंगी तद्वीर है हमा हाँ, लेकिन बशरते कुफा मैदाने जंग ना हो अगर मुसल का हाथ कुफे तक पहुंच जाये तो कुफे वाले उसकी कदमों की खाक को आँखों का सुर्मा बना लेंगे यह कोई ताज्जब की बात नहीं है अमा यह मुक्तार की बीवी ही उसके साथ खड़ी ना हो तो कुफे उसके क्या तवक्को रखना आप मेरे बात की आशिक है या नहीं अच्छा अच्छा इन बातों का तुम से क्या वास्ता सच कहते हैं कि आखरी दोर आ गया है शर्मो है तो तुमको चूकर नहीं गुजरी तुम लड़की हो जो इश्को आशिक की बाते कर रहे हो अपनी मा से कोई कुफ तो नहीं किया मैंने अमा अब बाबा की आशिक होंगी तो उन्हें तरह नहीं छोड़ेंगी हम इस घर से कहीं नहीं जाएंगे आप मताईए मैं तो जा रहा हूँ ऐसे कैसे जा रहे हो क्या मैं मर गई हो कि मेरा बेटा जो चाहे कर गुजरे तुम्हारे बाब की घमर और रेटाई से तो निम्मट नहीं सकी मगर तुम से तो निम्मट सकती हो ना चलो अंदर चलो अमा मुह बंद करो तुम्हें नहीं मालूम कि जो भी महल में चला जाया मुखतार के जुर्म में शरीक होता है मुसब ने महल पर कबजा कर लिया तो सब की गर्दने उरा देगा फिर तुम्हारा क्या होगा काश इस बात की इजादत होती कि मुझे ऐसा बेटा तुम जिसी मा का मुनकिर हो जाए अब मुझे समझ आया कि मुखतार हमारे इस घर में क्यों नहीं रहता जो घर इश्क से खाली हो वो जाहनना होता है कहां जा रहे हो साबित मच जाओ आमा की जान मैं हाट तूट जाए मच जाओ मैं तुम्हारे बेगर मर जाओंगी मर जाओंगी ना इना मेरा अभा है अना तो जल्दी जल्दी कर जाओ जाए तुम लोग घर के महाफिज हो या खेट के पुतले हो क्या हमसे कोई घलती हो गई बानौ तुम लोग अंदेत है क्या जो मेरे बेटे को घर से भागते हुए नहीं देखा भागने वालों मैंसे नहीं है बानौ खुदा का शुकर है वो बहुत अकलमद और मुधब है वो महल के तरफ गये हैं बजाहे जनाब मुखतार का हुकम है आपका तश्रीप ले जा रही है बानौ मैं किसी जहनूमें नहीं जाओंगी ये बाप बेटे एक दूसरे को देख लेंगे तो फिर कोई दाकरी नहीं जुदा नहीं कर सकती खुदाया मेरा बेटा मुझे लाटा दे साइब अरे वाँ नजूमे शिजादे को देकर हमारी आख के ठंडी हो गई हमारा कामरदार अकरब को खतम होगा साबित इन बातों का होत नहीं है साइब मुझे कई छुपा दो क्यों खुदाना खासता हमारे छोटे अमीर को कोई खत्रा लहाग हो गया क्या मेरी मा साइब मेरी मा मैं समझ गया यकीनन आपकी और आपकी वालदा मौतरमा की महल में आने के मुझे पर लड़ाई हो गये होगी न यह लंबी कहानी यह भात मैं सुनाओंगा चल्दी करो साइब अभी आ जाएंगी यह साइब वेशत जाओ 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 उस गाड़ी की निचे छिप जाओ कहा है मेरा बेटा कहा है वालेकुमासराम मलका आलिया यह मलका आलिया का खिताब तुम्हारी मा बहनों को मिल जाए मैं उस सरपिरे बेटे की मा हूँ जो नदी देखे बगए कपड़े उतार के फैंक देना चाहता है कहा है वो कौन मलका आलिया मेरा बेटा मुझे नहीं मालू अरे हाँ मैं तो भूल गई थी कि तो मुखतार के रंग में रंग चुके हो जूप तो तुम लोगों की जाद में बसा हुआ है खुशा अंदी नामीर शुक्रिया सरदार क्या खबर दूप खबर वहीं है जो मैंना आपको लिख भेजी थी दुश्मन की फोज शेहर गेर मारूफ रास्तों पे खड़े हो चुकी है हमने भी तीन चार महीनों को खाना जमा कर लिया है कूफे के लोगों की क्या खबर है जादर तर अपने घरों में छुपके बेड़ गए है गोया कूफा लोगों से खाली हो चुका है ये कोई अच्छी अलामत नहीं है अगर लोग मैदान में ना आएं तो जंक अमामल भी कर सकता है इस बेज़ती से आप मेरी और बाबा की इज़त पर पानी फेह रही है चुप चाप घर चलो खाबाखा समधर सी मत करें अगर आप मुझे जंजीरों से भी बांदेंगी मैं फिर भी भाग निकलूंगा आप मुझे नहीं रोग सकती और मैं तुम्हें भागने दे रही हैं जैसे चलो बाबा मेरी मदद कीजे बाबा अम्मा महल में आना नहीं जाती और मुझे भी आप से जुदा करना चाहती है क्या तुम वाकई बाबा के पास रहना चाहते हो जी बाबा मैं मुकतर का वेटा हूँ उसकी तमाम तर अच्छाईयों का वारिष हूँ मैं जरिब घार बाग और जरो दिवार का वारिष नहीं रहना चाहता मुकतर की बैतीन मिरास शम्शीर और शुजात है मरहावा मेरे बेटे फकत इतना मत भूलना के मुकतर क्यासे मिरास आश्ग रहनी है मुकतर कम असकम खुदा के वास्ते इस बार तो मिरी इलाज रख लो मेरे बेटे की जवानी पर रहम करो और उसे मेरे हवाले कर दो मैं नहीं चाहती के मेरा जिगर गोशा एक्तदार के भेडिये के खुराख बन जाए नारिया जुबेर के बेटे मुकतर की ओलाज से भी घबराते हैं उनके हाथ साबित तक पहुँच जाए तो वो उसे माल डालेंगे ये मनूस महल भी तुम लोगों को डस लेगा इन्ना मालूसरी युसरा बेटर होगा कि तुम भी महल में ही रहो मैं ऐसा नहीं कर सकती मुखतार ये मेरे हाथ में नहीं है मैंने हामेशा तुम्हे अजियत दी है ताके तुम्हें बचा सकूँ जब मैं तुम से नाउमीद हो गई तो मैंने अपने बेटे से उमीद लगा लिए क्योंकि वो तुम्हारी बूर रखता है अफसूस मुकदर यही था के मेरी तमनाएं बरबाद हो जाए जाहर है ये भी मुखतार से मुखत करने का बदला है नारिया ये मत भूलना कि तुम उस शक्स की बीवी हो जो अपनी गहरत और शराफत कर किसी भी मुखती के बदले सौरा नहीं करता साइब साइब अमरा कहा है बदकिस्वती से बान अमरा जुबेरियो के हतों केद हो चुकी है साइब बदकिस्वती साइब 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 दूरूद हो अमीर मुसब इबने जुबहर पर आप पर भी दूरूद हो क्या ताजा खबरे हैं जनाब नाजिम जहर कूफे के तमाम तर छोटे आस्ते खोल दिये गए हैं कूफे के कुछ लोग अमीर का इस्तक्बाल करने की तयाया कर रहे हैं और कुछ लोग खामुशी इफ्तियार करके घरों में बैठ गए हैं असली दर्वाजा और महल के सामने का मैदान मुखतार के साथियों के हाथ में हैं काश हम असली दर्वाजे से कूफे में दाखिल हो पाते ना के छोटे बोटे दर्वाजों से अजनेवियों की तरह भाई हम चाहें तो असली दर्वाजे पर हमला करके रास्ता खोल सकते हैं एक नहायत ही खतरनाक काम होगा वो क्यों कूफे के असली दर्वाजे पर हमला करने से मुखतार को इस बात का बहाना मिल जाएगा के कूफे के गहर जानेदा अफराद को जोच दिला के जंग की अक भड़काने का इल्जम हमारे सर पर ढाल देगा तुम तुम्हारी क्या राए है मौलब मैं जनाब नाजम के राए से मत्तफिक हूँ शेहर कूफा के अंदर जंग लड़ना हर लिहास से हमारे लिए नुकसान दे और खतरनाग है हमारे सिपाही कूफे में अजनभी हैं मुद्दतों से अपने घरों से दूर हैं और फिराख को काट रहे हैं जंग के दोरान खाना पीना जमा करना भी एक कठें काम है कूफियों को शेयर में हमारे होने से नामन होने का इसास नहीं होना चाहिए वरना हमारा काम मुश्किल हो जाएगा तब अको इस बात की है मुख्तार ये चाहता है कि हमें और कूफे के लोगों को आपस में लड़वा सके मैं ये मश्वरा दूँगा कि जगड़े से गुरेस कीजिए हमारा कूफे के लोगों से जो भी बरताओ होगा वो जंग के अंजाम का तायून करेगा ठीक है अबन हुर हम लोग छोटे रास्तों से कूफे में दाखिल होंगे तुम कूफे और कूफे को बखुबी जानते हो महलों और कबीलों के इخलाक के मताबक ही शहर के अधिदारों का तायून करो खुसुसी ताकीद करो के वो लोगों के साथ प्यार महबबस से पेशाए लशकर वालों की जरूरियात को मुनसिफ़ाना कीमत पर खरीदो किसी की नापाक नजरे लोगों के नामूस पर ना उठे और ना ही कोई शक्स उनके माल पर लाला जड़े खताकारों को शदीद तरीन सजा सुनाए कोई खलती ना हो जी अमीर और हाँ बानो उम्रा मुखतार की बीवी और नमान इबन वशीर की बेटी हमसे इतिफा का ना मिली उनके कारवा को एहतराम के साथ रोग लिया गिया है ताकि आप खुद उनके बारे में हुकम फर्माए सुन रहे हो मुखलक खुदा हर तरफ से हमारा ही मददकार है हमें शिकार करने की जैमती नहीं करनी पड़ी शिकार खुद चलकर हमारे जाल में फस गया कहा है आप से चन्ज कदम के फासले पर है अगर आप माइल हों तो उसे आपके पास नहीं कर रहूं नहीं नाजमे शेहन नहीं हम खुद उनके दीदार कुचाएंगे यह औरत मुधार से दूर कैसे रह गई यह औरत रफ़ा की गाउं की रहाईशी है इसने निकलने में देर कर दी और मुधार तक नहीं पहुंच सकी क्या यह वो ही औरत है जो मुधार की हम फिकरे जी मैंने सुना है यह मुधार के खास हामियों में से है वक्त तुमारे साथ है मुसाब इस औरत को खैद करके हम मुखतार को आज़ी शिकस्तों दे चुके हैं मेरे जासूसों ने मुझे ख़बर दी है कि समरा इबन जुन्दब मुखतार की पहली बीवी भी घर में रहे गई है और महल जाने से इंकार कर दिया है वो औरत मुखतार के अकाइद से सख खलाफ है समरा इबन जुन्दब को जानते हो मुखलब किसी हद तक वो ही शखत जिस पर रसूल खुदा ने लानत फरमाई थी हाँ खुदा की कसम इसी रिष्टे की वज़ा से मुखतार गुमरा है और उससे जंग करना जाइज है ये तो पहली दर पहली हो गई है कैसे शायद मुखतार की बीवीयों का उससे दूर रहना भी एक जाल हो कैसा जाल हो कैसी पहली अब तक तो नहीं समझपा है सिर्फ इतना जानता हूँ के हमारा मुखतार कहलो याज से तुन्धोई या नर्मी का बरताओ हमें लोगों की नजर में शेतान या फरिश्टा बना सकता है ना ना तकलीफ उठाने की जरुरत नहीं है बानो अंदर तश्रीफ ले जाएए साय में आप इराकी तेज धूप से महफूज रहेंगे मुझसे कौन बात कर रहा है मुसब इपने जुबैर जनबे मुसब इराकी धूप अजनबी को जला देती है मगर यही इराकी धूप इराकियों के लिए मा की आगोश की तरहां गरम है जिन्दगी बख्ष और गरम जूशी अता करती है मतलब हमिरा आग में अजनबी है आप इजास से आ रहे हैं फैसला अभी के हाथों में है कि आप इराक में जनबी है या नहीं तुम्हारे शोर ने मजबूर किया कि हम इराक की तरफ लशकर कशी करें और ऐसी जंग शुरू कर दें जो सिरुफ भाई भाई का कतल है अगर मुक्तार को अप लोग उसे जंगर नहीं हो दी तो वो हजास की तरफ लशकर कशी करता क्या उसने हजास की तरफ लशकर कशी नहीं की लखडी लाठी लेकर खाने काबा के सहन पर तूट पड़े और जदुको करके लूट मारमा चाही काबा हर में अमन है और जंग सहने काबा में हराम है हाश्मी सयद की जान बचाना क्या लशकर कशी कहलाता है बानो आपके जादुगर कज़ाब और सफाक शोहर को हरूरा में शिकस हो चुकी है आप हमारी कैद में है एक फाते की तरह क्यों बात कर रही है हर गिरने को शिकस का नाम नहीं दिया जाता जनाब मुसब अगर आम उक्तार को मेरी तरह पहचानते तो अपने पैरों से चलकर कुफ़े के भवर में न भस्ते आप क्या काईद और अफकार अफसोसनाक है बानो आप हमारी महमान है अदब और इसलाम दोनों का इतकाजा है कि हम महमान को महतरम जाने है कुफ़ा हमारा घर है आप गासब हैं जो घर वालों की अजासत के बगए उसके घर में गुसाए हैं और फिर गासब हैं क्योंकि अपने आपको घर का मालिक कहने लगे हैं आप इस रस्मे वाली जबान से मुझे घुसा नहीं दिना सकती महतरमा हम मुसल्मान हैं और ऐसे हालात में हैं सब्र और खामोशी का हुक्म है और तवक्ल भी अबने हुर इस खातून को हिफाज़त के साथ कूफे ले जाईए और मुख्तार के घर में ठहराईए जब आपको यह यकीन हो गया है कि आप मुसल्मान हैं मुझे मेरे शोहर के पास जाने की अजासद दे दीजे यह नहीं हो सकता जो मुणहर इफ़कार आपके हैं उनके मताबक जाइज नहीं है कि आप मुख्तार के पास जाएं